LibreOffice Calc वीच, Formulas अते Functions अते Spoken Tutorial वीच तो हडा स्वागत है एस Tutorial वीच, असी एना देबारे वीच सिखांगे Conditional Operator, If or Statement, Basic Statistic Functions, Number नू round off करना एथे असी अपने Operating System दे तौर ते, GNU Linux अते LibreOffice Suite Version 10.10.4 दा इस्तेमाल कर रहे हा असी Basic Arthematic Operators लागू करने, जिमें जोडना, कटोना, अते Data दे ओस्त करना पहला ही सिख चुके हा हुण कुछ लाबदाएक Operators दे बारे सिख दे हा एक बहुत दी आम तोर ते इस्तेमाल किते जानवाला Operator है, Conditional Operator Conditional Operators उप्योग करता द्वारा Data उटते लागू functions नू जाच दे हा अते फिर जवाब Boolean ठीक जांगलत विच दिखोंदा है चलो Personal Finance Tracker.ods खोल दे हा इते Coast Heading देहे था असनी कई सारियां चीज्जानियां कीमता नू सूची बद कीता है इस उते Conditional Operators लागू कर दे हा अते जवाब दा विशिलेशन कर दे हा B10 नाल निर्दारिज सेल उते क्लिक कर दे हा अते इस दे अंदर Condition Result टाइप कर दे हा हून C10 नाल निर्दारिज सेल उते क्लिक करो Condition दा जवाब इस सेल विच लागू हुवेगा अते दिखाया जागेगा ते आन दो House Rand दा खर्चा 6000 रुपिया है Electricity Bill दा खर्चा 800 रुपिया है House Rand दा खर्चा Electricity बिलतों ज्यादा है असे इस उते वक्वक कंडिशन नू लागू कर सक दे हा अते जवाब जान सक दे हा C10 नाल निर्दारिज सेल उते क्लिक करो इस सेल विच पहली कंडिशन टाइप करो इस एकल टू C3 ग्रेटर दन C4 अते एंटर दबाव जिमें की सेल C3 दी वैल्यू सेल C4 तों ज्यादा है असे ट्यू दा जवाब प्राप्त करांगे हुन इस कंडिशनल स्टेटमेंट नू इस एकल टू C3 लेस दन C4 विच बदल दिन दे हा एंटर दबाव सनु जवाब फॉल्स मिलदा है इस परकार नाल तुसी होर कंडिशनल स्टेटमेंट नू लगू कर सकदे हो अते जवाब जाच सकदे हो एहे स्टेटमेंट बहुत ही लावदा एक हुन दे हन जदों काफी मात्रा विच डैटा दे नाल कम कर दे हन कंडिशन दे अनुसार जो ठीक है ओ जवाब प्रिंट करों लई तुसी डैटा होते इफ अते और कंडिशन इस्तेमाल कर सकदे हो सी टैनल निर्दारिद सेल होते क्लिक करो अते टाइप करो इस इकल टू इफ अते ब्रैक्टा दे अंदर C3 greater than C4 कॉमा डबल कोट्स दे अंदर पॉजिटिव कॉमा अते फिर डबल कोट्स दे अंदर नेगटिव इस दा मतलब है जे कर सेल C3 दी वैल्यू सेल C4 तो जादा है ता पॉजिटिव दिखाया जादेगा जे नहीं ता नेगटिव दिखाया जादेगा हुण एंटर दबाओ त्यान दो कि जवाब पॉजिटिव है क्योंकि रुप 6,000 रुपेद 800 पय तो ज्यादा हन हुण चलो condition statement विच greater than no less than विच बदल दे हाँ अते एंटर बटन दबाओ त्यान दो कि जवाब हुण नेगटिव है क्योंकि cell C3 दी वैल्यू, cell C4 दी वैल्यू तो ज्यादा है जे कर आसी cell C3 अते C4 दा डेटा बदल दे हाँ ता तुस्हीं बदलाव नूँ जवाब विच भी बेख सकते हो जवाब हुण नेगटिव दिखाया हुया है हुण cell C4 दी वैल्यू नूँ सत हजार तक बदा आजयो अते एंटर दबाओ जवाब अपने आप भी पॉजिटिव विच बदल जन्दा है फिर दुबारा cell C4 दी वैल्यू नूँ आड़ सो तक गटाओ अते एंटर बटन दबाओ जवाब फिर अपने आप नेगटिव विच बदल जन्दा है हुण बदलामा नूँ मिटों दे हा अग्गे कुछ अर्थमेटिक्स अते स्टेटिस्टिक फंक्शन्स बारे सिखते हा बेसिक अर्थमेटिक फंक्शन्स विच एहे शामिल है जोडन लई सम गुणा लई प्रोडक्ट पाग लई कोशेंट अते कई होर जोसनी पहलना ही पिछले टिटोरियल बीच सिखे हान हुण सम प्रोडक्ट अते कोशेंट फंक्शन्स किमें कम कर दे हान ए जांचन लई कुछ अप्रेशन्स कर दे हान सब तो पहलना Sheet 3 चुनो, B1, B2 अते B3 नाल निर्दारित सेल दे अंदर करम वार 500 अते 115 संख्यामा दर्ज करो सेल A for उते क्लिक करो अते सम टाइप करो सेल B for उते क्लिक करो असी इस सेल विच नतीजे दी गिंती करांगे इस इकल टू सम अते ब्रेक्टा दे अंदर B1, B2, B3 टाइप करो एंटर दबाओ त्यान दो नतीजा 300 दिखा रहा है तुसी इस ब्रकार नाल सेल दी रेंज विए एंटर कर सकते हो B4 उते दुबारा क्लिक करो हून ब्रेक्टा दे अंदर B1, B2, B3 दी बजाए B1, B3 टाइप करो एंटर दबाओ फिर दुबारा नतीजा 300 दिखोंदा है हून सेल A5 उते क्लिक करो अते प्रोड़क्ट टाइप करो सेल B5 उते क्लिक करो इथे इस इकल टू प्रोड़क्ट अते ब्रेक्टा दे अंदर B1, B3 टाइप करो एंटर दबाओ त्यान दो कि नतीजा 700,000 दिखोंदा है हून बेख दे हां कि कोशन्ट किमें कम करदा है असी नतीजे दिगिंती करन लई इस सेल दीद बवर्तों करांगे अते इस इकल टू क्वेशन्ट अते ब्रेक्टा दे अंदर B2, B1 टाइप करो एंटर दबाओ तहानू नतीजा 2 मिलेगा अजय एस लई क्योंकि सो पाग पंजा दो जिन्दा है इस तरह कैलक वीच असी कई परकार दे अर्थमेटिक ऑप्रेशन्स कर सकते हां ओने सिख दे हां कि स्टेटिस्टिक फ़ंक्शन्स नू कीमें लगू करना है स्टेटिक फ़ंक्शन्स स्प्रेडशीट वीच डेटा विशिलेशन लई लावदायक होंदे हां उदारंदे लई functions जिमें count, min, max, median, mode अते कई होर statistical होंदे हान। सब तो पहला sheet 1 उत्ते क्लिक करो। भेख दे हां कि किमे statistical function दा इससे माल करके हेटला अधिक्तम अते विचकारला मूलुपता कर दे हान। C10 आव निर्दारित सेल उत्ते क्लिक करो। जित्ते असी नतीजय दखा मांगे। कोस्ट हेडिंग दे दीन सदे कोल बहुत का 10 ट्रिक्स हान। कटो-कट कीमत 300 रुपई है। वत वत कीमत 6000 रुपई है। एन तीजय हान जो दिखाये जाने चाहिए दे हान जदो असी उनना दे फंक्षन्स इस्तेमाल करते हां। cell C10 which is equal to max अते ब्यक्टान दे अंदर C3 column C7 टाइप करो। हुण enter बटन दबाओ। त्यान दो की नतीजय चेहजार है जो की कॉलम विच अधिकतम वैल्यू है। हुण statement विच शवद max अते मिन नाल बदलो। अते अंटर बटन दबाओ। त्यान दो की नतीज़ा 300 है जो की कोस्ट कॉलम विच सब तो काट वैल्यू है। विचकारली वैल्यू कड़न लई शवद मिन नूं मिडियन नाल बदलो। अते अंटर बटन दबाओ। नतीज़ा 800 दिखाऊंदा है जो की कॉलम विच विचकारली कीमत है। इस बरकार तुसी डैटा उठते होर statistical functions इस्तेमाल कर सकदे हो। अते उन्ना दे अनुसार विचलेशन कर सकदे हो। इस सेल विच बदलामानू मिटाओ। हुण सिखते हां कि इस संख्यामानू राउंड ओफ कीमे कर दे हां। कोस्ट हेडिंग दे अंदर कुछ बदलाओ कर दे हां। असी छे हजार नू, छे हजार पॉइंट, चौनती, छे सो नू, छे सो पॉइंट, चार, तिन सो नू, तिन सो पॉइंट, तिन विच बदलाँगे। हुण बी इलेमन नाल निर्दारज सेल उत्ते क्लिक करू। राउंड ओफ हेडिंग टाइप करू। C11 नाल निर्दारज सेल उत्ते क्लिक करू। जित्ते असी कोस्ट हेडिंग देदीन चीज्जांदा जोड करांगी। सेल C11 विच इस इकल टू सम अते ब्रेक्टा दे अंदर C3 कॉलन C7 टाइप करू। हुण एंटर बटन दबाव। त्यान दो कि कुल जोड 9601.04 है। हुण मनलों की 80.5 नितिजे विच कोई भी दश्मालव शब्द नहीं विखना जाओ दे। कुल गिंती 9601.04 वाले सेल उत्ते क्लिक करू। टाइप करो इस इकल टू राउंड ब्रेकेट खुलो सम अते फिर ब्रेक्टा दे अंदर C3 कॉलन C7 ब्रेकेट बंद करो। एंटर दबाव। तोसी मेखदे हो कि नतीजा होन स्तन्वे सो एक जो कि स्तन्वे सो एक पॉइंट सीरो चार है। राउंड ओफ हेटली पूरन संख्या जा उप्रली पूरन संख्या लई कित्ता जा सगदा है। नतीजे वाले सेल उत्ते क्लिक करू। अते राउंड टर्मनों राउंड अप नाल बदलो। हून एंटर बटन दबाओ। तुसी बेखदे हो कि नतीजा हून स्तन्वे 0-2 जो कि उपरली पूरन संख्या है। हेटली पूरन संख्या विच राउंड ओफ करन लई राउंड अप टर्मनों राउंड डाउंड विच बदलो। अते एंटर दबाओ। नतीजा हून स्तन्वे 0-1 है जो कि हेटली पूरन संख्या है। अपनी personalfinance tracker.ods नू उससे असली रूप विच प्राव्ट करन लई इनना बदलावा नू अंडू करो। इसे नालक्सी Libre Office केल कुते spoken tutorial दे अंत विच आ गए हां। संखेव विच असी एनन देबारे सिख्या, conditional operator, if or statement, basic statistic function, number नू राउंड ओफ करना। हेठा दित्ते लिंक कुते उपलवद वीडियो विखो। एह spoken tutorial project दा सार करता है। जेकरत वाडे को चंगी bandwidth नहीं है, ता तुसी इसनों download करके वेख सकते हो। Spoken tutorial project team, spoken tutorial दीवर्तों करके वर्कशाप मलगों दी है। Online test नू पास करनवालयानों प्रमान पत्तरवी जित्ते जान देहन। ज्यादा जानकारी लई किरपा करके contact at the rate spoken-tutorial.org उत्ते संपर करो। Spoken tutorial project, talk to a teacher project दा हिसा है। पार्थ सरकार दे MHRD दे राष्ट्री शाकरता मिशन थ्रू ICT राइन सपोर्ट कीता गया है। इस मिशन उत्ते ज्यादा जानकारी इस लिंक उत्ते प्लब्द है। spoken-tutorial.org slash nmeict-intro IIT Bombay वल्लों मैं हर प्रीज सिंग्भून थ्वाडे तूं विधा लेंदा हां। साडे नाल जुडन लई तानवाद।